Hello friends, welcome to our channel. हम बात करने वाले हैं इरकॉन इंटरनेशनल के बारे में, जिसके करंटली हम डेली चार्ट पर हैं। हमारे मेंबर ने ही रिक्वेस्ट किया है, तो ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको भी एनालिसिस चाहिए, स्टॉक का नाम आप कमेंट कर सकते हो। इंडेक्स व्यू के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन चैनल के अबाउट बॉक्स में दिया हुआ है। इस टाइप के फ्री, फ्री लर्निंग ट्रेड्स मिल जाएंगे, short term long term stock systems मिल जाएंगे, तो वो जाकर आप डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हैं। स्टॉक की बात करेंगे तो पहले टू सेवेंटी के समथिंग ऑलरेडी मैंने आपको सेलिंग दिया है, वहाँ से करेक्ट होता है। हर लेवल जहाँ पर भी बाइंग दिख रहा था, जहाँ पर भी ट्रैप आप हो सकते थे, मैंने वीडियो ऑलरेडी बना कर दिया हुआ है। अभी भी व्यू सेम है जो ओल्ड मेंबर्स हैं उनके लिए, ठीक है। जो नए मेंबर्स हैं, सिंपल सी बात है, ये लेवल्स आपके लिए लगे हुए हैं, ये इसके सपोर्ट है और अभी टू सेवेंटी से ऑलरेडी वन नाइन्टी के लेवल पर आ चुका है। तो ऐसा नहीं कि मैं यहाँ पर कोई फ्रेश सेलिंग के लिए बात कर रहा हूँ कि कोई फ्रेश सेलिंग होगा, जो सेलिंग ऑलरेडी चल रहा है उसी का कंटिन्यूशन हमें देखने के लिए मिल सकता है। फिलहाल ऑलरेडी काफ़ी अच्छे करेक्शन पर है। अगर आप लॉन्ग टर्म बाइंग के लिए प्लान करना चाहते हो तो करंट लेवल से हम क्वांटिटीज़ को ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया बाइंग के लिए। Short term buying, short term buying बहुत सिंपल है। ये जो सिंगल बाइंग है, इस टाइप के बाइंग में नहीं फंसना है। प्रॉपर एक ब्रेकआउट का वेट कर लो, प्रॉपर एक प्राइसेशन का वेट करो, इसके बाद हम बाइंग कर सकते हैं। अगर आप शॉर्ट टर्म में जाना चाहते हो, जब तक कि प्रॉपर आपको रिवर्सल नहीं दिखता है तब तक बाइंग के लिए मत प्लान करना शॉर्ट टर्म के लिए, ठीक है। मोमेंटम मिस होगा बॉटम से, हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, दस परसेंट पंद्रह परसेंट, लेकिन ऊपर बहुत है। अगर रिवर्सल एक बार कंफर्म हो गया तो ऊपर मोमेंटम बहुत है, बहुत ईजिली अच्छा पैसा बन जाएगा वहाँ पर रिवर्सल के टाइम में, ठीक है। तो फिलहाल वेट कर लो। अभी ये जो बाइंग है ये सिर्फ ट्रैप है, ये सिंगल सिंगल जो बाइंग है ये ट्रैप है। बाकी ट्रैप करके आपको सेलिंग के लिए आने वाला है, जो कि ऑलरेडी आ चुका है। जो लोग यहाँ पर बाइंग में फंसे होंगे, अगेन अभी करीब आपको दस परसेंट के आसपास का लॉस है, टू ट्वेंटी, टू फिफ्टीन अगर आपने बाय किया है तो ईजिली अभी आपके पास करीब सात आठ परसेंट दस परसेंट का लॉस चल रहा होगा। ये चलने वाला है। पहले भी कहा था, जब यहाँ पर बाइंग आया था, यहाँ पर बाइंग आया था, तब भी सेम चीज़ ही अपडेट किया था, तो अभी भी सेम कंडीशन है। फिलहाल हमारे पास वन नाइन्टी, टू हंड्रेड के आसपास का एक सपोर्ट है। इस सपोर्ट को अगर हम ब्रेकडाउन करते हैं तो हम वन सेवेंटी की तरफ जाने वाले हैं, ठीक है, यहाँ पर। और अगर यहीं पर कंसोलिडेट करते हैं, जो कि हम पिछले एक महीने से कर रहे हैं, तो यहाँ पर हो सकता है कि आने वाले एक या डेढ़ महीने के बाद आपको एक अच्छा बाइंग मोमेंटम देखने के लिए मिल जाए, जो कि अगले वीक में भी हो सकता है। तो यहाँ पर अगर ये अब इस लेवल का ब्रेकआउट करके निकलता है, ये फ्लैट रेंज मार करके रख लेना, देन आप बाइंग के लिए प्लान कर सकते हो। टू फोर्टी, टू सिक्सटी का टारगेट आपका मिनिमम हो सकता है। टू सेवेंटी को क्रॉस करना थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा। इसको जब ब्रेकआउट करेगा तभी अग-, अगला मोमेंटम बनेगा, बट इसको ब्रेकआउट करने के चांसेस बहुत कम है। फिलहाल करंट लेवल से रिवर्सल दे सकता है और बाइंग आ सकता है, लेकिन टू सेवेंटी के लेवल तक, आ, सॉरी टू सिक्सटी के लेवल तक इस लेवल को क्रॉस करेगा, उसके चांसेस बहुत कम है। तो जितना मोमेंटम दिया था इसका हम फिफ्टी परसेंट तक बाउंस कर सकते हैं अगर बाउंस आना है, ठीक है। तो इस चीज़ को याद रखिएगा, इस तरीके से हम प्लान कर सकते हैं। बाकी डाउन साइड पर सपोर्ट ऑलरेडी लगे हुए हैं। एक लेवल हम जब ब्रेकडाउन करेंगे, जैसे अभी हमने वन नाइन्टी अगर ब्रेकडाउन किया तो हम वन सेवेंटी की तरफ जाएंगे। वन सेवेंटी पर अगेन सेम चीज़ होने वाला है जो यहाँ पर चल रहा है, मतलब वही बाइंग, बाउंस, कंसोलिडेशन या रिवर्सल, ठीक है। तो हर एक लेवल जो है वो इसी तरीके से रिस्पेक्ट होने वाला है, जो कि पहले से भी आ रहा है। आप यहाँ पर भी देख लो, यहाँ पर देख लो इस पॉइंट पर, फिर सेकंड टाइम इसी पॉइंट पर लिया था, थर्ड टाइम अभी हमने इस पॉइंट पर सपोर्ट लिया है। तो यही मोमेंटम आपको आगे भी मिलने वाला है। तो इन लेवल्स को मार्क करके रख सकते हो, ये आपको आगे काम आएंगे सपोर्ट के लिए। बाकी ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको एनालिसिस चाहिए, स्टॉक का नाम कमेंट कर सकते हो। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.